bitcoin के प्राइस में हमें अच्छी रिकवरी देखने को मिल रही है जैसे ही सीपीआई नंबर अनाउंस हुए। हमारी लास्ट वीडियो में हमने इसी के बारे में बात की थी। bitcoin का नेक्स्ट मूव सीपीआई नंबर के रिलीज होने के बाद ही आएगा, जिसमें हमने bitcoin का टारगेट पच्चीस हज़ार डॉलर का रखा था, अगर नंबर अच्छे आते हैं तो। और ऐसा ही bitcoin के प्राइस में हुआ है। राइट now bitcoin का प्राइस चौबीस पाँच सौ के अराउंड ट्रेड कर रहा है और साथ में स्ट्रॉन्ग अप ट्रेंड bitcoin में देखने को मिल रहा है। नेक्स्ट टारगेट bitcoin के लिए क्या हो सकते हैं, इसके बारे में आज की वीडियो में हम बात करेंगे। इसके साथ ही ईडी जो एक्शन ले रहा है डोमेस्टिक एक्सचेंजेस पर, वो भी डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। Welcome to our channel Crypto Minders. अगर आप हमारे चैनल पे न्यू हैं तो सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब करें। फाइनली crypto इन्वेस्टर्स को थोड़ा अच्छा फील हो रहा होगा मार्केट में रिकवरी देखकर। bitcoin के साथ साथ ऑल्ट कॉइन में भी हमें अच्छा पंप देखने को मिल रहा है। bitcoin ने पच्चीस हज़ार के प्राइस को टच किया है, जिसके बाद से हमें इसमें थोड़ी प्रॉफिट टेकिंग देखने को मिल रही है, क्योंकि पच्चीस हज़ार दोस्तों एक साइकोलॉजिकल रेजिस्टेंस होता है। कई लोगों ने इसे अपना प्रॉफिट टेकिंग टारगेट सेट किया होगा। अब फिर से मार्केट में अच्छा पंप आया है और bitcoin का प्राइस चौबीस हज़ार पाँच सौ के अराउंड ट्रेड कर रहा है। इसके साथ ही ETH में भी अच्छा पंप देखने को मिला और अभी ETH दो हज़ार के अराउंड ट्रेड कर रहा था। अब बात करते हैं यहाँ से नेक्स्ट मूव bitcoin में क्या आ सकता है। जैसे कि अभी मैंने आपको बताया पच्चीस हज़ार bitcoin के लिए एक साइकोलॉजिकल रेजिस्टेंस है। इसके साथ ही जो डेली हंड्रेड डे मूविंग एवरेज है वो भी इसी के पास है, इसलिए bitcoin का पच्चीस हज़ार के लेवल को ब्रेक करना बहुत ही सिग्निफिकेंट मूव होगा। bitcoin के चार्ट को अगर आप फोर आवर के टाइम फ्रेम पर देखते हो तब bitcoin के प्राइस ने चौबीस हज़ार पाँच सौ से पच्चीस हज़ार का जो लेवल है उसे चार से पाँच बार क्रॉस करने की कोशिश की है। जब भी किसी प्राइस लेवल को बार बार ब्रेक करने की कोशिश होती है तो वो लेवल वीक हो जाता है और एट the end वो ब्रेक हो ही जाता है, चाहे वो रेजिस्टेंस हो या फिर सपोर्ट। ऐसा ही कुछ हमें bitcoin के चार्ट पर भी देखने को मिल रहा है। इसके साथ ही आप ये भी देख सकते हो bitcoin का जो प्राइस है वो हायर लोज लगा रहा है, जो कि एक पॉजिटिव पिक्चर दिखा रहा है bitcoin के चार्ट। इसके साथ ही असेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न भी बन रहा है bitcoin के चार्ट पर। यह पैटर्न भी बुलिश सिग्नल दे रहा है। ओवरऑल bitcoin का चार्ट अभी भी बुलिश मोमेंटम में हो और आप इसे अभी भी बाय कर सकते हो। ये तो बात हुई दोस्तों bitcoin की। अब बात करते हैं डोमेस्टिक एक्सचेंजेस की। इंडियन इन्वेस्टर्स और एक्सचेंजेस दोनों के लिए मुश्किलें और ज़्यादा बढ़ने वाली है। ईडी ने दस crypto एक्सचेंजेस के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग की इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट कर दी है और Wazirx का नाम इस लिस्ट में नंबर वन पर है। और जैसे ही Wazirx का नाम आया, बाइनेंस ने भी अपने हाथ पीछे खींच लिए है Wazirx से। इसके साथ वोल्ट एक्सचेंज की एसेट को भी फ्रीज कर दिया है ईडी ने, जिसमें ईडी ने कहा है कि वोल्ट से 46.4 मिलियन crypto फंड ट्रांसफ़र किए गए हैं चाइना को। इस तरह के कई सारे एक्शन आपको ईडी की तरफ से देखने को मिलेंगे।
जो कि अच्छी बात भी है। इस तरह का कोई भी मिसयूज अगर एक्सचेंजेस की तरफ से किया जाता है तो इंडियन गवर्नमेंट को उन पर स्ट्रिक्ट कार्रवाई करनी चाहिए। Wazirx पर कार्रवाई की वजह से Wazirx एक्सचेंजेस के जो यूजर्स है वो दूसरे एक्सचेंजेस पर शिफ्ट करना स्टार्ट कर दिए हैं, क्योंकि Wazirx one of the best crypto exchanges था इंडिया में, जिस पर ईडी ने पूरी तरह से इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट कर दी है और 9 मिलियन के राउंड एसेट्स को भी फ्रीज किया गया है। इसके साथ ही Wazirx की ओनरशिप को लेकर भी अभी तक कुछ क्लियर नहीं हो पाया है। ऐसे में इन्वेस्टर्स और यूजर्स दोनों का ट्रस्ट Wazirx पर ख़त्म होता दिखाई दे रहा है और इसके ट्रेडिंग वॉल्यूम में भी काफ़ी गिरावट आ गई है पहले से, जिस वजह से Wazirx exchange को यूज़ करना यूजर्स के लिए काफ़ी रिस्की भी हो गया है इस टाइम पर, जिसका डायरेक्ट इम्पैक्ट Wazirx के यूज़र बेस पर दिखेगा। Wazirx टू बाइनेंस जो फंड ट्रांसफ़र हुआ करती थी दोस्तों, वो भी अब स्टॉप कर दी गई है। अगर आप भी Wazirx exchange को यूज़ करते हो तो आप भी अपने एसेट्स को दूसरे एक्सचेंज पर ट्रांसफ़र कर सकते हो, like Coindcx and Coinswitch. इन दोनों crypto एक्सचेंज के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। ये था दोस्तों आज का हमारा वीडियो। I hope आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा होगा, इसलिए वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए एंड लास्ट हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you, जय हिंद।